आज है दुनिया के पालनहार विष्णु जी को याद करने का दिन। आज है गुरु बृहस्पति और गुरु ग्रह को प्रसन्न करने का दिन। आज माँ लक्ष्मी और उनके परमेश्वर विष्णु जी मिलकर आपकी किस्मत का रास्ता खोलेंगे, आपको मालामाल बनाएंगे। आज आपको वो उपाय बताऊंगी जिससे विष्णु जी और लक्ष्मी जी आपके बिगड़े काम बना देंगे। आपको गुरु ग्रह की पूरी जानकारी दूंगी, क्योंकि इस साल ये ग्रह आपकी ज़िंदगी पर बड़ा असर डाल सकता है और आज भगवान सत्यनारायण का आशीर्वाद कैसे मिलेगा वो भी जानेंगे। सबसे पहले आपको आज का पहला महा उपाय बताती हूँ। आज साल 2018 का पहला गुरुवार है। ये गुरु ज्ञान प्रतिभा वैभव लक्ष्मी के स्वामी हैं। तो क्या वैभव पाना चाहते हैं? एक महामंत्र नोट कीजिए, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः। इस मंत्र का जितना हो सके इस साल जाप कीजिए। इससे गुरु ग्रह आपका सारा साल शुभ फल देंगे। अभी गुरु की बहुत सारी जानकारी और उपाय बताने बाकी हैं, आगे बताऊंगी, ये तो बस शुरुआत ही है। आज साल का पहला गुरुवार है, विष्णु जी का दिन है और आपको तो पता है लक्ष्मी जी विष्णु जी की पत्नी हैं। इसीलिए अगर आप दोनों को एक साथ प्रसन्न कर लेते हैं तो क्या कहना, विष्णु जी आपका उद्धार करेंगे और लक्ष्मी जी माला माल करेंगी, यानी कि डबल लाभ। विष्णु लक्ष्मी का बड़ा सा चित्र घर में रहना चाहिए। शालिग्राम की पूजा आपको रोज करनी चाहिए। पहले पंचामृत से स्नान कराएं, फिर साथ में चंदन लगाकर पूजा कीजिए। विष्णु लक्ष्मी मंदिर में आपको फ्राइडे को जाकर लाल रंग के फूल अर्पित करने चाहिए। माँ लक्ष्मी की इमेज के सामने, फोटो या मूर्ति के सामने 11 दिन तक अखंडित जोत जलाएं। 11वें दिन 11 कन्याओं को भोजन कराकर एक सिक्का मतलब पैसे और मेहंदी दीजिए। आज साल का पहला गुरुवार है, विष्णु जी का दिन है, तो आपको आपकी हथेली पर विष्णु जी के संकेत के बारे में ज़रूर बताना चाहती हूँ। दरअसल जैसे शिव जी का प्रतीक त्रिशूल है, वैसे ही विष्णु जी का प्रतीक है चक्र। ऐसा चक्र देख रहे हैं। अब आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए अपनी हथेली पर। जिनकी दसों उंगलियों में चक्र हैं, यहाँ पर अगर ये चक्र हैं दसों उंगलियों में, ठीक दसों उंगलियों में चक्र के निशान हैं, वो बहुत सौभाग्यशाली होते हैं। पुराने ज़माने में ऐसे निशान वालों को राजा बनने का सुख होता था, यानी कि सारे प्लेजर्स मिलते हैं आज के ज़माने में। अभी अगर इस तरह के चक्र हथेली पर होंगे तो सरकारी नौकरी, प्रॉपर्टी, पैसे ज़रूर होंगे।
गुरुवार का दूसरा महा उपाय क्या है ये जानिए। क्या आपकी शादी नहीं हो रही है? गुरुवार को सूर्योदय से पहले उठें, नहाने के बाद भगवान विष्णु के सामने घी का दीपक जलाएं। इसके बाद विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ भी करें। अगर आपकी कुंडली में गुरु का दोष है तो हर गुरुवार को शिवजी को बेसन के लड्डू का भोग लगाएं। इससे आपको काफी फायदा मिलेगा। साल का पहला गुरुवार और आपसे देवताओं के गुरु बृहस्पति की बात ना करें, ऐसा कैसे हो सकता है? इस दिन पूजा करने से धन, विद्या, बच्चे और मनचाहा फल मिलता है। गुरुवार को भगवान बृहस्पति की पूजा का विधान है। इस पूजा से परिवार में सुख शांति रहती है। जल्दी शादी के लिए भी गुरुवार का व्रत किया जाता है। गुरुवार वाले दिन व्रत करने के लिए सुबह उठकर बृहस्पति देव की पूजा करनी चाहिए। बृहस्पति देव का पूजन पीली वस्तुएं, पीले फूल, चने की दाल, मुनक्का, पीली मिठाई, पीले चावल और हल्दी चढ़ाकर किया जाता है। इस व्रत में केले के पेड़ की पूजा भी की जाती है। कथा और पूजा के समय मन, कर्म और वचन से शुद्ध होकर मनोकामना पूर्ति के लिए बृहस्पति देव से प्रार्थना करनी चाहिए। जल में हल्दी डालकर केले के पेड़ पर चढ़ाएं। केले की जड़ में चने की दाल और मुनक्का चढ़ाएं। साथ ही दीपक जलाकर पेड़ की आरती उतारें। दिन में एक समय ही भोजन करें। खाने में चने की दाल या पीली चीजें खाएं। नमक ना खाएं। पीले वस्त्र पहनें, पीले फलों का इस्तेमाल करें। पूजन के बाद भगवान बृहस्पति की कथा सुननी चाहिए। बृहस्पति देव गुरु की प्रसन्नता के उपाय भी जान लीजिए। बड़ों का सम्मान करके उनका आशीर्वाद लीजिए। चने की दाल और केसर का मंदिर में दान करें। केसर का तिलक मस्तक पर लगाएं। ज्ञानवर्धक पुस्तकों को योग्य व्यक्तियों को दान करें। भगवान ब्रह्मा की केले से पूजा करें। कुल पुरोहित का सम्मान करके आशीर्वाद प्राप्त करें और जितना हो सके उतना ही दान करें। साल का पहला गुरुवार है। अब जरा आपसे गुरु ग्रह की बात कर लेती हूँ, क्योंकि ये ग्रह आपकी जिंदगी पर बहुत असर डालता है और अगर आप इस ग्रह को ठीक रखेंगे तो जिंदगी की बहुत सी उलझनें अपने आप दूर हो जाएंगी। जिन लोगों की कुंडली में गुरु का प्रभाव अधिक होता है वो टीचर, वकील, जज, पुरोहित, विद्वान, एस्ट्रोलॉजी की फील्ड में आ जाते हैं। सोने का काम करने वाले सुनार, किताबों की दुकान, मेडिसिन की दुकान, लाइब्रेरी, प्रिंटिंग मशीन गुरु का अधिकार होता है। आपकी पढ़ाई, धर्म, एनर्जी, लीडरशिप पर भी गुरु, साथ साथ पॉलिटिक्स, विरासत, परंपरा, पद और सिद्धि का भी गुरु ग्रह से लेना देना होता है। गुरु से प्रभावित लोग हष्ट पुष्ट या थोड़े मोटे हो सकते हैं। इनका शरीर बड़ा होता है और साथ साथ ये झूठ आसानी से नहीं बोल सकते, लेकिन कई बार घुमाकर बात करते हैं। इनका गुस्से पर पूरा कंट्रोल होता है। ये झूठी तारीफ न सुनना पसंद करते हैं और न करना, और धर्म के काम में रुचि रखते हैं। यही कारण है कि गुरु जिस ग्रह को देखेगा वो भी बलवान हो जाएगा और पाप ग्रह के साथ होने पर ये झूठ की राह पर चलता है।
भ्रष्ट नेता, सोने का स्मगलर, साथ साथ ये रिश्वतखोर अधिकारी भी बना सकता है। बृहस्पति ग्रह के अशुभ लक्षण क्या है? यहाँ पर सिर पर चोटी के स्थान के बाल उड़ जाना, गले में माला पहनने की आदत डाल लेना, सोना खो जाए, चोरी हो जाए, बिना कारण शिक्षा रुक जाए, आपके अच्छे रिलेशनशिप में अफवाहें उड़ती जाएं, आंखों में तकलीफ होना, मकान और मशीनों की खराबी, बेकार के दुश्मन पैदा होना, धोखा होना, सांप के सपने, सांस या फेफड़े की बीमारी, गले में दर्द हो सकता है। बृहस्पति ग्रह के शुभ लक्षण, इंसान कभी झूठ नहीं बोलता, उनकी सच्चाई के लिए वो प्रसिद्ध होता है, आंखों में चमक और चेहरे पर तेज होता है, अपने ज्ञान के बल पर दुनिया को झुकाने की ताकत रखने वाले ऐसे लोग के प्रशंसक और हितैषी बहुत होते हैं। बृहस्पति ग्रह की शांति के उपाय। बृहस्पति ग्रह की शांति के लिए जिन वस्तुओं का दान करना चाहिए उनमें चीनी, केला, पीले वस्त्र, केसर, नमक, मिठाइयाँ, हल्दी, पीले फूल, भोजन उत्तम कहा गया है। इस ग्रह की शांति के लिए बृहस्पति के संबंधित रत्न का दान करना भी श्रेष्ठ होता है। दान करते समय आपको ध्यान रखना चाहिए कि दिन बृहस्पतिवार हो और सुबह का समय हो। दान किसी जरूरतमंद को कीजिए, गरीब पुरोहित को कीजिए। बृहस्पतिवार के दिन व्रत रखना चाहिए। कमजोर बृहस्पति वालों को केला और पीले रंग की मिठाइयाँ गरीबों को, पंछियों को, विशेषकर कौओं को देनी चाहिए। गरीबों को दही चावल खिलाना चाहिए। रविवार और बृहस्पतिवार को छोड़कर सभी दिन पीपल के जड़ को जल से सींचना चाहिए। गुरु, पुरोहित और टीचर्स में बृहस्पति का वास होता है। इनकी सेवा करें, इनका मजाक ना उड़ाएं, इनसे कभी भी बुरी तरह से बात ना करें। केले का सेवन और सोने वाले कमरे में केले रखने से बृहस्पति पीड़ित व्यक्तियों की कठिनाइयां बढ़ जाती हैं, लेकिन इससे बचना चाहिए। बीमारियों वाली दिक्कत हो सकती है, डॉक्टर को जरूर दिखाइए। इलाज के साथ साथ उपाय करेंगे तो ही बेहतर रहेगा। गुरु का प्रभाव अपने माता पिता, गुरुजन प्रति के आदि आदर रखने से भी बढ़ता है। समय पर इनके पैर छूकर आशीर्वाद लेना चाहिए, बल्कि रोज लेना चाहिए। सफेद चंदन की लकड़ी को पत्थर पर घिसकर उसमें केसर मिलाकर इसको माथे पर लगाना चाहिए या टीका लगाना चाहिए। मंदिर में या किसी धर्म स्थान पर आपको अच्छे से सेवा करनी चाहिए। किसी भी मंदिर या इबादत की जगह पर जहाँ पे भी पूजा अर्चना की जाती है, सामने से निकलकर सिर को श्रद्धा के साथ झुकाना चाहिए। ऐसे लोगों को दूसरी फीमेल्स या मेल्स के प्रति आकर्षण या गलत रिलेशनशिप नहीं रखना चाहिए। वैसे तो किसी को भी नहीं रखना चाहिए, लेकिन गुरु से प्रभावित लोग ज़्यादा ध्यान दें। गुरुवार के दिन मंदिर में केले के पेड़ के सामने आपको गाय के घी का दीपक जलाना चाहिए। थर्सडे के दिन आटे की लोई में चने की दाल, गुड़ और पिसी हल्दी डालकर गाय को खिलानी चाहिए। वैसे तो गाय को रोटी खिलाएं, कच्चे आटे से गाय की इंटेस्टाइन में प्रॉब्लम हो जाती है, तो किसी भी जीव को नुकसान देकर आपका कभी भला नहीं हो सकता।
थर्सडे के दिन गुरु के नक्षत्र में एक उपाय कीजिए, शुभ समय तो वही होगा। बृहस्पति के मंत्र का जाप करते रहें, ओम ब्रह्म बृहस्पते नमः या ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः का जाप कीजिए। गूगल कर लीजिए थर्सडे के दिन बृहस्पति का नक्षत्र कब आ रहा है, पता चल जाएगा। आपको करीब 76,000 जाप करने हैं, एक ही दिन में नहीं करने हैं, आप आराम से कीजिए, शुरुआत उस दिन कीजिए तो समझिए आपका बृहस्पति स्ट्रांग हो जाएगा और गुरु की कृपा आपको मिल जाएगी। और सबसे ज़रूरी बात, साल भर पीपल की कृपा पाने के लिए पीपल के वृक्ष के पास कभी गंदगी ना फैलाएं और जब भी कभी किसी मंदिर, किसी भी धर्म स्थान पर जाएं, सामने से गुजरें तो सिर झुकाकर हाथ जोड़ें। चलिए शो में आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये बताती हूँ। क्या इस साल प्रमोशन पाना चाहते हैं आप? प्रमोशन अटका हुआ है तो आप थर्सडे का फास्ट रखें। इस दिन केले के पेड़ की पूजा ज़रूर करें, सत्यनारायण की कथा सुनें। मैंने आपको शो पर भी बहुत कुछ बताया है, उसी को करना होगा। गुरु से जुड़ी पीली चीज़ों का दान करें, जैसे कि चने की दाल, गोल्ड, हल्दी, आम, केला, प्रमोशन मिल जाएगा। सत्यनारायण की पूजा के बारे में हर हिंदू जानता है, लेकिन घर में सत्यनारायण भगवान की पूजा क्यों ज़रूरी है? साल 2018 में अपने घर पर भगवान सत्यनारायण की पूजा कराने से आपको क्या लाभ होगा और इस पूजा की सही विधि विधान क्या है, आइए ये भी जान लीजिए। जो भी सत्यनारायण की पूजा का संकल्प लेते हैं उन्हें दिन भर व्रत रखना चाहिए। पूजन स्थल को गाय के गोबर से पवित्र करके वहां एक अल्पना बनाएं और तो और उस पर पूजा की चक्की रखें। इस चक्की के चारों पाए के पास केले के वृक्ष लगाएं। इस चक्की पर ठाकुर जी और श्री सत्यनारायण की प्रतिमा को स्थापित करें। पूजा करते समय सबसे पहले गणपति जी की पूजा करें, फिर इंद्र आदि, शक्ति दीपाल और पंच लोकपाल, सीता सहित राम जी, लक्ष्मण जी, राधा कृष्ण जी की, इनकी पूजा के बाद ठाकुर जी और सत्यनारायण जी की पूजा करें। इसके बाद लक्ष्मी माता की और आखिर में महादेव की, ब्रह्मा जी की पूजा करें। पूजा के बाद सभी देवों की आरती करें और चरणामृत लेकर प्रसाद बांटें। पुरोहित जी को दक्षिणा दें, जरूरतमंदों को खाना खिलाएं। अगर आप खुद पूजा नहीं कर सकते हैं तो किसी योग्य पुरोहित से सहायता जरूर लें। गुरुवार के दिन ये जानकारी आपका कल्याण करेगी। भगवान विष्णु प्रसन्न होंगे। क्या ऐसी दुल्हन आपको भी चाहिए? परेशान ना हो, मिल जाएगी। आज थर्सडे के शुभ दिन आपको एक और बात बताना चाहती हूँ। आपने देखा गुरु ग्रह आपकी शादी भी कराते हैं, तो क्यों ना आपकी शादी पर बात कर लें। आपको अपने पसंद की लड़की नहीं मिल रही है तो कोई बात नहीं, इस साल ज़रूर मिल जाएगी। तो फिर चलिए आपको बताते हैं कि जो गुणी दुल्हन होती है, जो अच्छी दुल्हन होती है, उसके लक्षण क्या होते हैं, ताकि इस साल जब आप लड़की देखने जाएं तो ये लक्षण ज़रूर मैच करें, पूरी ज़िंदगी खुशी से बीतेगी। चिकनी, सीधी और गांठ रहित वाली उंगलियां, मतलब गांठें ना हो, ये सबसे उत्तम होती हैं। जिन फीमेल्स की उंगलियां छोटी होती हैं ये ज़रूरत से ज़्यादा खर्चीली होती हैं। दोनों हाथों की उंगलियों को जोड़ने पर, अगर ऐसे दोनों हाथों की उंगलियों को जब आप जोड़ लेते हैं और बीच में खाली जगह दिख रही होती है, ऐसे जोड़ते हैं तो खाली जगह अगर बीच में दिख रही होती है तो ये इनका खर्चीला होना तय होता है। किसी भी महिला की हथेली के पीछे बाल हों यहाँ पर, तो थोड़ा संभल कर शादी करें, क्योंकि ये तो इनमें थोड़ी सी चीटिंग कैपेबिलिटी ज़्यादा होती है। वक्त हो गया है आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। लक्ष्मी नारायण जी की तस्वीर को जैसे मैंने आपको बताया अपने घर में ईस्ट में लगाइए, बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन लक्ष्मी नारायण की तस्वीर एक्चुअली लगाने से होगा क्या, ये क्या सिंबलाइज करती है? जैसे आप जानते ही हैं कि नारायण जो विष्णु जी हैं वो पालनहार हैं और माँ लक्ष्मी उनकी वाइफ हैं। तो अब इस बात का क्या मतलब हुआ? बेसिकली अगर आप विष्णु जी और लक्ष्मी जी की तस्वीर ईस्ट में लगा रहे हैं तो आपको कुछ लोगों का ख्याल ज़रूर रखना पड़ेगा। जैसे अपने घर में काम करने वाले लोग हो सकते हैं, रेड लाइट पर कितने बच्चे होते हैं, इन्हें कुछ खाने पीने के लिए दीजिए। मतलब बिना अपने पर्सनल इंटरेस्ट के अगर आप किसी की भी पालना करते हैं, ये नहीं कि आपने उसको अडॉप्ट ही कर लेना है या उसका सारा खर्चा उठा लेना है, वैसे ये करें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जितना आप अफोर्ड कर सकें, अगर आप किसी की पालना करते हैं तो माँ लक्ष्मी के लिए आपको भागने की ज़रूरत नहीं है, वो खुद चली आएंगी। तो अगर आप में विष्णु जी जैसे गुण आ जाएंगे तो माँ लक्ष्मी कहीं और जा ही नहीं सकती। इस तस्वीर से आपका मेंटल माइंडसेट ऐसे हो जाए, इसलिए इसे घर के ईस्ट में या नॉर्थ ईस्ट में लगाइए। आइए अब आपको आज का चौथा महा उपाय क्या है ये बताते हैं। ध्यान से सुनिए, अगर आपका कर्जा नहीं उतर रहा तो क्या करें। साल 2018 में अपना सारा कर्जा उतार सकते हैं आप। बस एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि थर्सडे को कभी किसी को दान ना दें या कोई भी पैसे मांगने आए उसे मना कर दें। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो इससे आपका गुरु ग्रह कमज़ोर हो जाएगा। आप सामान दे सकते हैं, पैसे नहीं दीजिए। इसलिए भूल कर भी किसी को थर्सडे को पैसे ना दें, नहीं तो कर्जा उतरने की जगह बढ़ने लगेगा। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले आपको आज का मोटिवेशनल मैसेज दिलवा देती हूँ। इस साल आप एनर्जी से भरे रहें, इसलिए मैं ऐसे मैसेजेस आपके लिए लाती हूँ ताकि आपके अंदर मोटिवेशन की कमी ना हो।
भगवान ने ना इंसान को बनाया इसलिए है कि वो संघर्ष करे और मुझे नहीं लगता कि पूरी दुनिया में कहीं भी एक इंसान ऐसा होगा जो बोलेगा कि मुझे कभी दर्द नहीं हुआ या मुझे कभी तकलीफ नहीं हुई। हर इंसान उस तकलीफ से निकलता है, कोई थोड़ा सा टाइम लगा देता है ज़्यादा, कोई होता है कि बहुत ही जल्दी निकल जाता है। तो वो डिपेंड करता है कि आप मेंटली कितना स्ट्रांग हो। तो मुझे लगता है कि हर, चाहे गेम में हो चाहे गेम के बाहर हो, मेंटली स्ट्रांग होना जरूरी है। खुद पे बिलीव जो है ना, वो सबसे ज़्यादा मुझे लगता है कि विश्वास है कहीं ना कहीं। और जैसे हम भगवान में विश्वास करते हैं, ऐसे हमें खुद पे विश्वास करना चाहिए कि हाँ, हम सब कुछ कर सकते हैं, सब बदल सकते हैं। तो आ, मेरे साथ कभी भी कुछ होता है तो बस एक खुद पे ही मेरा विश्वास है जो कहीं ना कहीं मुझे आगे लेके जाता है कि हाँ मैं कर सकती हूँ और मेरे अंदर है वो चीज़। वो हम हमेशा वो अंदर से वो इनर वॉइस मुझे कहीं ना कहीं सुनाई देती है कि हाँ, कि कुछ तो है मेरे अंदर जो मैं सब करने को तैयार रहती हूँ। लास्ट ईयर जो कुछ लोगों ने जो सपने देखे थे या खुद से प्रॉमिस किया था, वो अगर पूरा नहीं हुआ तो आप कंटिन्यू जो विश्वास है खुद पे वो बनाए रखिए, जो मेहनत है उसको थोड़ा सा और बढ़ा दे। कहीं ना कहीं क्या पता आपकी मेहनत कम हो, तो वो मेहनत को बढ़ाओगे तो जरूर इस नेक्स्ट ईयर में आपका सपना जरूर पूरा होगा और इंसान सब कुछ कर सकता है। मेरे उस आ, मेरा ख्याल है कि इंसान अगर कुछ सोच लेता है ना दिल से तो वो करे, करेगा वो पक्का।
एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल आपके फ्यूचर की बात। क्या करें अपनी राशि के हिसाब से झटपट जानिए। मेष राशि के लोग विष्णु जी की पूजा करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 61%। वृषभ राशि के लोग घर वालों के साथ बैठकर खाना खाएं, लक सपोर्ट कर रहा है आपको 70%। मिथुन राशि के लोग गरीबों को कपड़े दान कीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 64%। कर्क राशि के लोग मंदिर में फूल चढ़ाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 66%। सिंह राशि के लोग लक्ष्मी जी की पूजा कीजिए, किस्मत साथ दे रही है आपका 60%। कन्या राशि के लोग सुबह शहद खाइए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। तुला राशि के लोग सुबह बिना दूध की चाय पीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 62%। वृश्चिक राशि के लोग गरीब बच्चों को मिठाई खिलाइए, किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। धनु राशि के लोग राधा कृष्ण की पूजा कीजिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। मकर राशि के लोग दही खाकर घर से निकलिए, भाग्य साथ दे रहा है आपका 61%। कुंभ राशि के लोग हनुमान जी की पूजा करें, किस्मत साथ दे रही है आपका 63%। मीन राशि के लोग राम मंदिर जाएं और पूजा करें, भाग्य साथ दे रहा है आपका 68%।
फेसबुक पर ज्योति लोधी ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। ज्योति स्टडीज़ में बहुत वीक हैं और जब भी वो पढ़ती हैं तो भूल जाती हैं और उन्हें कुछ भी याद नहीं रहता, इसके उपाय जानना चाहती हैं। ज्योति, ये लक्षण बता रहे हैं कि आपका मरकरी वीक है। हरी सब्जियां ज़रूर खाएं, नॉर्थ की तरफ चेहरा करके पढ़ें और अपने हाथ में ग्रीन धागा बांधिए ताकि आप में कॉन्फिडेंस की कमी ना हो। साथ साथ तुलसी का जूस निकालकर अपने यहाँ पर और चेस्ट के सेंटर में लगाइए। ईश्वर ने चाहा तो अब ये प्रॉब्लम्स आपको तंग नहीं करेंगी। शो में आपको अब आज का आखिरी और पांचवा महा उपाय क्या है ये बताने का वक्त आ गया है। क्या इस साल कोई ना कोई इच्छा पूरी करना चाहते हैं? साल 2018 में अपनी मनचाही इच्छा पूरी करने के लिए हल्दी की सात साबुत गांठें, सात गुड़ की डलियां, एक रुपए का सिक्का किसी पीले कपड़े में थर्सडे को बांधकर रेलवे लाइन के पार फेंक दें। फेंकते समय अपनी कामना बोलें, आपकी मनचाही इच्छा ज़रूर पूरी होगी। प्लीज़ आपको रेलवे लाइन के बीच में नहीं खड़ा होना है, अपनी लाइफ का कहीं किसी तरीके का कोई रिस्क नहीं लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। कल शुक्रवार है, माँ दुर्गा का दिन है, माँ लक्ष्मी का दिन है। आपको मालामाल बनाएंगी, आपकी किस्मत खोलेंगी। कल साल का पहला शुक्रवार है, माँ का दिन है, आप कैसे मिस कर सकते हैं? तो इस बारे में कल बात करेंगे।